में, ग्रामर में खास करके जब दो या अधिक शब्द होते हैं और नियत क्रम और निश्चित अर्थ में किसी पद का कार्य करते हैं तो उन्हें पदबंध कहा जाता है। अगर दूसरे शब्दों की बात करें तो कई पदों के योग से बने वाक्यांश को, यानी वाक्य के टुकड़े को, जो एक ही पद का काम करता है, उसे पदबंध कहा जाता है। डॉक्टर हरदेव बाहरी ने पदबंध की परिभाषा इस प्रकार से दी है कि वाक्य के उस भाग को जिसमें एक से अधिक पद परस्पर संबद्ध होकर के अर्थ तो देते हैं किंतु पूरा अर्थ नहीं देते हैं, उसे क्या कहते हैं? वाक्यांश कहते हैं या पदबंध कहते हैं। जैसे सबसे तेज दौड़ने वाला छात्र, आगे हम लिखेंगे जीत गया, तो तो ये पूरा वाक्य है, लेकिन यहाँ पर छात्र तक यदि देखें तो यह एक अंश है वाक्य का। क्या है? पदबंध है या वाक्यांश है। दूसरा सेंटेंस आप देखिए कि यह लड़की अत्यंत सुशील और परिश्रमी है। यहाँ पर अत्यंत सुशील और परिश्रमी वाक्य का अंश है और पूरा वाक्य यह लड़की को मिलाकर के बनाया गया है। नदी बहती चली जा रही है, इसमें बहती चली जा रही है यह एक वाक्यांश है। जब तक इसमें नदी शब्द नहीं ऐड करेंगे तो यह पूरा वाक्य नहीं बनेगा। अब नदी कलकल करती हुई बह रही है, इसमें भी कलकल करती हुई एक वाक्यांश है। उपर्युक्त वाक्यों में काले जो शब्द छपे हुए हैं वो सारे क्या हैं? पदबंध हैं। पहले वाक्य के सबसे तेज दौड़ने वाला छात्र में पांच पद हैं, किंतु वे मिलकर एक ही पद अर्थात संज्ञा का कार्य कर रहे हैं। दूसरे वाक्य में आप देखिए अत्यंत सुशील और परिश्रमी में भी चार पद हैं, किंतु वे मिलकर एक ही पद अर्थात कैसा है? विशेषण है। अत्यंत सुशील और परिश्रमी कैसा है? किसी संज्ञा की विशेषता को बता रहे हैं, यानी कि ये विशेषण का कार्य कर रहे हैं। इसी प्रकार से आप अन्य वाक्य भी देख सकते हो। तो इस प्रकार रचना की दृष्टि से पदबंध में तीन बातें आवश्यक हैं कि एक तो यह है कि इसमें एक से अधिक पद होते हैं, दूसरे ये पद इस तरह से संबद्ध होते हैं कि उनसे एक इकाई बन जाती है, तीसरे पदबंध किसी वाक्य का अंश होता है। अंग्रेजी में हम इसे क्या कहते हैं? फ्रेज कहते हैं। और इसका मुख्य कार्य वाक्य को स्पष्ट, सार्थक और प्रभावकारी बनाना होता है। शब्द लाघव के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है, खास तौर से समास, मुहावरे और कहावतों में। ये पदबंध पूरे वाक्य नहीं होते बल्कि वाक्य के टुकड़े हैं, किंतु निश्चित अर्थ और क्रम के परिचायक हैं। Hindi व्याकरण में इन पर अभी स्वतंत्र अध्ययन नहीं हुआ है।
इसके भेद की हम बात करें तो मुख्य पद के आधार पर पदबंध के पांच प्रकार होते हैं। इसमें पहला है संज्ञा पदबंध, दूसरा है विशेषण पदबंध, तीसरा है सर्वनाम पदबंध और क्रिया पदबंध और अव्यय पदबंध। पहला जो है इसमें संज्ञा संज्ञा पदबंध की हम यदि बात करें तो वह पदबंध जो वाक्य में संज्ञा का कार्य करते हैं संज्ञा पदबंध कहलाते हैं। दूसरे शब्दों में पदबंध का अंतिम अथवा शीर्ष शब्द यदि संज्ञा हो और अन्य सभी पद उसी पर आश्रित हों तो वह संज्ञा पदबंध कहलाता है। अब जैसे देखो, चार ताकतवर मजदूर इस भारी चीज को उठा ले उठा पाए। यहाँ पर देखिए काले जो अक्षर छपे हुए हैं वो सब संज्ञा पदबंध हैं। आप देख सकते हो चारों उदाहरण। दूसरा आता है विशेषण पदबंध। विशेषण पदबंध वह पदबंध जो संज्ञा अथवा सर्व सर्वनाम की विशेषता बतलाए और विशेषण का कार्य करे, उसे क्या कहते हैं? विशेषण पदबंध कहते हैं। यहाँ पर आप उदाहरण देखिए, तेज चलने वाली, यानी कि गाड़ियों की क्या विशेषता है? तेज चलने चलने वाली, यह उसकी विशेषता है, यानी कि विशेषता को बता रहा है। ये तीन अक्षर शुरू वाले काले जो हैं ए ए उदाहरण में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो भी काले अक्षरों में छपे हुए हैं ये सभी विशेषण पदबंध का उदाहरण है। उसके बाद आता है सर्वनाम पदबंध। सर्वनाम पदबंध वह पदबंध जो वाक्य में सर्वनाम का कार्य करे। जैसे कि देखिए, बिजली सी फुर्ती दिखाकर आपने बालक को डूबने से बचा लिया। किस प्रकार की, यहाँ पर देखिए जो काले अक्षरों में छपे हुए शब्द हैं वो सभी सर्वनाम का कार्य कर रहे हैं। उसके बाद आता है क्रिया पदबंध। वह पदबंध जो अनेक क्रियापदों से मिलकर के बना हो क्रिया पदबंध कहलाता है। जैसे देखो, वह बाजार की ओर आया होगा, आया और होगा दोनों क्रियाएं हैं, तो यहाँ पर जो काले अक्षर दिखाई दे रहे हैं वो क्रिया के पदबंध हैं, यानी दो से एक या एक से ज़्यादा क्रियाएं मिलकर के एक जो इकाई बनती है वह क्रिया पदबंध कहलाती है। अव्यय पदबंध वह पदबंध जो वाक्य में अव्यय का कार्य करे। ये देखिए, अपने सामान के साथ वह चला गया, यहाँ पर अंतिम जो काले अक्षर में छपा हुआ है वह अव्यय है। अब क्वेश्चन ये आ जाता है कि पदबंध और उपवाक्य में क्या अंतर है। तो दोनों में क्या अंतर है? उपवाक्य भी पदबंध की तरह पदों का समूह है, लेकिन इससे केवल आंशिक भाव प्रकट होता है, पूरा नहीं।
और पदबंध में क्रिया नहीं होती है, उपवाक्य में क्रिया रहती है। जैसे जो ही वह आया त्यों ही मैं चला गया। यहाँ जो ही वह आया एक उपवाक्य है जिससे पूर्ण अर्थ की प्रतीति नहीं होती है। ये दोनों में अंतर होता है। इसी तरह के और वीडियोस के लिए आप देखते रहिए चैनल को। Thank you for watching. परीक्षाओं में, ग्रामर में खास करके जब दो या अधिक शब्द होते हैं और नियत क्रम और निश्चित अर्थ में किसी पद का कार्य करते हैं तो उन्हें पदबंध कहा जाता है। अगर दूसरे शब्दों की बात करें तो कई पदों के योग से बने वाक्यांश को, यानी वाक्य के टुकड़े को, जो एक ही पद का काम करता है उसे पदबंध कहा जाता है। डॉक्टर हरदेव बाहरी ने पदबंध की परिभाषा इस प्रकार से दी है कि वाक्य के उस भाग को जिसमें एक से अधिक पद परस्पर संबद्ध होकर के अर्थ तो देते हैं किंतु पूरा अर्थ नहीं देते हैं, उसे क्या कहते हैं? वाक्यांश कहते हैं या पदबंध कहते हैं। जैसे सबसे तेज दौड़ने वाला छात्र, आगे हम लिखेंगे जीत गया, तो तो ये पूरा वाक्य है, लेकिन यहाँ पर छात्र तक यदि देखें तो यह एक अंश है वाक्य का। क्या है? पदबंध है या वाक्यांश है। दूसरा सेंटेंस आप देखिए कि यह लड़की अत्यंत सुशील और परिश्रमी है। यहाँ पर अत्यंत सुशील और परिश्रमी वाक्य का अंश है और पूरा वाक्य यह लड़की को मिलाकर के बनाया गया है। नदी बहती चली जा रही है, इसमें बहती चली जा रही है यह एक वाक्यांश है। जब तक इसमें नदी शब्द नहीं ऐड करेंगे तो यह पूरा वाक्य नहीं बनेगा। अब नदी कलकल करती हुई बह रही है, इसमें भी कलकल करती हुई एक वाक्यांश है। उपर्युक्त वाक्यों में काले जो शब्द छपे हुए हैं वो सारे क्या हैं? पदबंध हैं। पहले वाक्य के सबसे तेज दौड़ने वाला छात्र में पांच पद हैं, किंतु वे मिलकर एक ही पद अर्थात संज्ञा का कार्य कर रहे हैं। दूसरे वाक्य में आप देखिए अत्यंत सुशील और परिश्रमी में भी चार पद हैं, किंतु वे मिलकर एक ही पद अर्थात कैसा है? विशेषण है। अत्यंत सुशील और परिश्रमी कैसा है? किसी संज्ञा की विशेषता को बता रहे हैं, यानी कि ये विशेषण का कार्य कर रहे हैं। इसी प्रकार से आप अन्य वाक्य भी देख सकते हो। तो इस प्रकार रचना की दृष्टि से पदबंध में तीन बातें आवश्यक हैं कि एक तो यह है कि इसमें एक से अधिक पद होते हैं, दूसरे, ये पद इस तरह से संबद्ध होते हैं कि उनसे एक इकाई बन जाती है। तीसरे, पदबंध किसी वाक्य का अंश होता है। अंग्रेजी में हम इसे क्या कहते हैं? फ्रेज कहते हैं। और इसका मुख्य कार्य वाक्य को स्पष्ट, सार्थ, सार्थक और प्रभावकारी बनाना होता है। शब्द लाघव के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है, खास तौर से समास, मुहावरे और कहावतों में। ये पदबंध पूरे वाक्य नहीं होते बल्कि वाक्य के टुकड़े हैं, किंतु निश्चित अर्थ और क्रम के परिचायक हैं। Hindi व्याकरण में इन पर अभी स्वतंत्र अध्ययन नहीं हुआ है। इसके भेद की हम बात करें तो मुख्य पद के आधार पर पदबंध के पांच प्रकार होते हैं। इसमें पहला है संज्ञा पदबंध, दूसरा है विशेषण पदबंध, तीसरा है सर्वनाम पदबंध और क्रिया पदबंध और अव्यय पदबंध। पहला जो है इसमें संज्ञा संज्ञा पदबंध की हम यदि बात करें तो वह पदबंध जो वाक्य में संज्ञा का कार्य करते हैं संज्ञा पदबंध कहलाते हैं। दूसरे शब्दों में पदबंध का अंतिम अथवा शीर्ष शब्द यदि संज्ञा हो और अन्य सभी पद उसी पर आश्रित हों तो वह संज्ञा पदबंध कहलाता है। अब जैसे देखो, चार ताकतवर मजदूर इस भारी चीज को उठा ले उठा पाए। यहाँ पर देखिए काले जो अक्षर छपे हुए हैं वो सब संज्ञा पदबंध हैं। आप देख सकते हो चारों उदाहरण। दूसरा आता है विशेषण पदबंध। विशेषण पदबंध वह पदबंध जो संज्ञा अथवा सर्व सर्वनाम की विशेषता बतलाए और विशेषण का कार्य करे, उसे क्या कहते हैं? विशेषण पदबंध कहते हैं। यहाँ पर आप उदाहरण देखिए, तेज चलने वाली, यानी कि गाड़ियों की क्या विशेषता है? तेज चलने चलने वाली, यह उसकी विशेषता है, यानी कि विशेषता को बता रहा है ये तीन अक्षर शुरू वाले काले जो हैं ए ए उदाहरण में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो भी काले अक्षरों में छपे हुए हैं ये सभी विशेषण पदबंध का उदाहरण है। उसके बाद आता है सर्वनाम पदबंध। सर्वनाम पदबंध वह पदबंध जो वाक्य में सर्वनाम का कार्य करे। जैसे कि देखिए, बिजली सी फुर्ती दिखाकर आपने बालक को डूबने से बचा लिया। किस प्रकार की, यहाँ पर देखिए जो काले अक्षरों में छपे हुए शब्द हैं वो सभी सर्वनाम का कार्य कर रहे हैं। उसके बाद आता है क्रिया पदबंध। वह पदबंध जो अनेक क्रियापदों से मिलकर के बना हो क्रिया पदबंध कहलाता है। जैसे देखो, वह बाजार की ओर आया होगा, आया और होगा दोनों क्रियाएं हैं, तो यहाँ पर जो काले अक्षर दिखाई दे रहे हैं वो क्रिया के पदबंध हैं, यानी दो से एक या एक से ज़्यादा क्रियाएं मिलकर के एक जो इकाई बनती है वह क्रिया पदबंध कहलाती है। अव्यय पदबंध, वह पदबंध जो वाक्य में अव्यय का कार्य करे। ये देखिए, अपने सामान के साथ वह चला गया, यहाँ पर अंतिम जो काले अक्षर में छपा हुआ है वह अव्यय है। अब क्वेश्चन ये आ जाता है कि पदबंध और उपवाक्य में क्या अंतर है। तो दोनों में क्या अंतर है? उपवाक्य भी पदबंध की तरह पदों का समूह है, लेकिन इससे केवल आंशिक भाव प्रकट होता है, पूरा नहीं। और पदबंध में क्रिया नहीं होती है, उपवाक्य में क्रिया रहती है। जैसे जो ही वह आया त्यों ही मैं चला गया, यहाँ जो ही वह आया एक उपवाक्य है जिससे पूर्ण अर्थ की प्रतीति नहीं होती है। ये दोनों में अंतर होता है। इसी तरह के और वीडियोस के लिए आप देखते रहिए चैनल को। Thank you for watching.